हेलो वाइस वेलकम टू माई यूटूब चैनल तो दोस्तो आज मैं आपको वताने वाला हूँ कि होटल और एस्ट्वेंट में किस तरह से बनाए जाता है चिकन लॉली बॉप तो दोस्तो देख सकते हैं आप सबसे पहले यहां पर आपको लेना है चिकन वीन्स तो दोस्तो च कट करेंगे चिकन वीन्स को हम दो फाट में और इसके एक के बनेगा दोस्तो दो पीस बन जाते हैं यहां पर अगर आप विदाउट स्कीन लेते हैं तो दोस्तो उसमें अधिकतर एक पीस बनता है और विद स्कीन में दो पीस बनते हैं दोस्तो और बड़े बड़े पीस भी बनते हैं देख सकते हैं आप कुछ इस तरह से आप कर देंगे बहुत आसान है दोस्तो इसको तोड़ना देख सकते हैं कुछ इस तरह से तोड़के फिर कट करेंगे दोस्तो बीज में से सारी पीचों को इस तरह से काट के रख दें इसके बाद करेंगे दोस्तो हम फस्ट मेगेनेशन और यहाँ पर मैंने एक स्पून लिया है जिंजर गाली का पिस्ट और थोड़ा सा लिया है ग्रीन चिली का पिस्ट और थोड़ी से एट करेंगे दोस्तो शॉल्ट एंड फेपर तो दोस्तो फस्ट मेगेनेशन हमारे हम पर हो चुका है रिडी और आप बनाएंगे दोस्तो इसके लिए हम थोड़ा सा बैटर दो से तीन स्पून लिया है मैंने यहाँ पर कॉन फ्लोर और दो से दो स्पून लिया है मैंने यहाँ पर मैदा और एक डाल दिया है इसमें अंड इसके बार डालेंगे दोस्तो थोड़ा सा मैंने यहां पर लिया है जिंजर और थोड़ा सा लिया है गार्लिक और थोड़ा सा डाल दिया है मैंने इसमें कॉरियंडर है और थोड़ा से डालेंगे दोस्तो सिजुआन सास और थोड़े सी मैंने हमार ले लिया है सॉल्ट होड़ा सा ले लिया है फेपर थोड़ा सा डाल लिया दोस्तो ऑरंएट परवडर इसके बाद दोस्तो इसको अच्छे से mix करेंगे ताकि इसमें कोई गांट न रहे आप फानी डालके दोस्तो थोड़ा सा गाड़ा सा बैटर उना दें अच्छे से mix करेंगे देख सकते हैं इस तरह से हमारा बैटर बन के हो चुका है दोस्तो तयार इसके बाद दोस्तो बैटर को हम मिला देंगे चिकन में और तो दोस्तो चिकन लॉली पॉप को पकने में लगता है साथ से आठ मिनट तो दोस्तो इस तरह से आप भी अच्छे से चिकन लॉली पॉप को पका दें देख सकते हैं दोस्तो यहां पर हमारा चिकन लॉली पॉप पक के हो चुका है तयार और मैंने इसको एक प्लेट मैं इस भूनने के बाद दोस्तों इसमें एड़ किया है थोड़ा सा ओनियन और थोड़ा सा डाला है टोमेटो और कैपसिकम दोस्तों इसको भी अच्छी तरह से भूनना है भूनने के बाद दोस्तों थोड़ी सी हम इसमें एड़ करेंगे सॉस थोड़ा सा डाला है मैंने दोस्तों य और थोड़ी से डालेंगे दोस्तो और मेट पाउडर दोस्तो आप चिकन पाउडर भी यूज कर सकते हैं इसमें और मैंने इसमें थोड़ा सा डाला है दोस्तो विनेगर और थोड़ा सा डाला है सोया सॉस तो दोस्तो इसको हाई फिलेम में पकाना है ताकि ये ठीक हो और दोस दोस्तों अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक लाइक कर दोस्तों लाइक चिकन लौलीपॉप बनाना भी आसान रेस्बी घर भेसे टेस्के दोस्तों वार चिकन लौलोई पॉप इस तरह से बनके हो चुका है तैयार पाखकिन आपना सकतू हुट कि एक एके दिए एक रिáoरे है कि एक एके कश्रीनों झाल साफ कि एक बाबगा रकिमर्च कि एक रड़त मधना चित कर शायरा ुट